हाई फ्रेंज्ट विलकम विक टू मैं चैनल आज मैं बनाने जा रही हूँ मटन करी तो यहाँ पर मैंने मटन को अच्छी तरह से दो कर रख दिया है तो यहाँ पर हमने पाच बड़े साइज का प्याज कट कर रख दिया है और अठ्टकर लसन का पेस्ट भी रख दिया है उस उसे भी मैं आप डालूंगे उसके बाद मैं यहाँ पे जिंजर गार्लिक का पेस्ट डाल लेई हूँ एक चमच यहाँ पे मैंने डाल चिने के पाच छे टुकरे ली है इसे भी डालेंगे आप उसके बाद मैंने यहाँ पे पाच अलाइची ली है उसे भी डाल रही हूँ और यहाँ पे पाच लंग भी ली है उसे भी डाल रही हूँ और उसके बाद दो तिन तेजबत्त ली है उसे भी हम अब डालेंगे इसमें इन सबी चीजों को डालने के बाद यहाँ पे मैं आपी मसाले डालूंगी मसालों में मैंने यहाँ पे हल्दी पाउडर ली है एक चमच और लालमिच पाउडर ली है देर चमच और जीड़ा पाउडर एक चमच और देर निया पाउडर एक चमच और स्वादन सा नमक डालेंगे अभी मैंने यहाँ पे बड़े साच का टमाटर काटके रगा था उसे हम अभी डालेंगे सो उसके बाद यहाँ पे मैंने सरसो का टेल लिया है यानि की मस्टर डॉयल मस्टर डॉयल डालने से मटन का जो कलर है वो बहुत ही अच्छा आता है और खाने में भी बहुत टेश्टी होता है उसके बाद मैं इन सबी चीजों को अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी और अभी आप लोग देख सकते हो मैंने इन सबी चीजों को अच्छी तरह से मिक्स कर ली है और उसके बाद इसमें तोरह सा पानी डालेंगे अभी हम पेशर कुकर को डक्कन से डक्कर रख देंगे तीन सीटी आने तक तीन सीटी आने के बाद मैं डक्कन हटा के देख रही हूँ हमारा जो मटन है वो अच्छी तरह से पक गया है यह देख सकते हैं आप लोग सो यह दिके फ्रेंज हमने जो प्यास काट के डाला था वो अभी गल चुका है इसके बाद भी यहाँ पर मैंने और तोड़ा पानी डाला था और इसे अभी और तोड़ा पकाएंगे और इसमें मीट मसाला डालेंगे अभी एक चमाच और अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे सभी को और आप लोग देख सकते हैं मटन करी का कालर कितना अच्छा आया है अभी हमारा मटन करी बनकर तैयार है आप सभी को में बाउल पे लेके दिखाती हूँ और आप भी इसी तरह से बनाईए अपने फेमेले के साथ भी शेर कीजिए अपने दोस्तों के साथ भी शेर कीजिए अगर आपको मेरी आज की रेसिपी अच्छी लेगी हो तो लाइक कीजिए कमेंट कीजिए और मेरे चैनल पे नए हो तो जरूर सब्सक्राइब कीजिए बाई फ्रेंड्स